Hello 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 everyone, उम्मीद करता हूं कि आप लोग चुस्त दुरुस्त और तंदुरुस्त हो, mentally and physically fit and fine. दोस्तों हम लास्ट मंथ में हैं और अब यहाँ पे लोग की अलग अलग हालत हो रही होगी, मैं इस बात को समझता हूं दोस्तों। कुछ बच्चे टेंशन में पागल हो रहे होंगे, ठीक है, they must be going they must be going mad कि अरे यार इतना सारा कैसे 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 होगा, दिन रात चिंता कर रहे होंगे और पढ़ाई नहीं हो रही है किसी भी तरीके से। कुछ बच्चे बोल रहे हैं पढ़ाई तो हो रही है लेकिन धीरे धीरे हो रही है, धीरे धीरे हो रही है, स्लो स्लो तरीके से तरह पढ़ाई हो रही है, जैसे भी हो रही है हो रही है, ठीक है। कुछ लोग बोल रहे हैं बस चले जा रहे चले जा रहे चले जा रहे, कहाँ जा रहे पता नहीं, बस चलते जाओ चलते जाओ चलते जाओ, ठीक है, ऐसा हो सकता है। और बहुत ही गिने चुने होंगे, भाई साहब मैं तो मेरे टारगेट से भी आगे जा रहा हूं, ऐसे तो बहुत ही कम ही होंगे, मैं तो बोलूंगा नहीं होंगे, ठीक है। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, बड़े से बड़े बंदे की, अच्छे से अच्छे बंदे की, रैंक होल्डर की, सबकी फटी पड़ी रहती है। टेंशन सबको आता है, चिंता सबको आती है, प्रॉब्लम सबके साथ में होता है। तो अगर आपके साथ में ऐसा कुछ भी हो रहा है तो मैं आपको बताना चाहता हूं, it is absolutely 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 normal. Her attempt के पहले कोई ना कोई रैंक होल्डर बात करता है, सजेशन लेता है, चीजें करता है। मैं आपको बताऊं उसकी भी उतनी फटी पड़ी रहती है, उसको भी उतना ही टेंशन आता है, उसको भी वही चिंता होती है, याद आएगा नहीं आएगा, लिख पाएंगे नहीं लिख पाएंगे। So I want to tell you that if these things are happening with you, it is absolutely fine friends. ये बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही है, एब्सोल्युटली फाइन। इस समय पे, इस मोमेंट पे ऐसा होता ही होता है। तो अगर ऐसा कुछ भी आपके साथ में हो रहा है तो सब ठीक है, ठीक है। आइए दोस्तों, तो यहाँ पे इस पर्टिकुलर वीडियो को आखिरी में अच्छे से देखिए। लास्ट मंथ की पूरी स्ट्रेटेजी बनाने वाला हूँ, audit की स्ट्रेटेजी बताने वाला हूँ, कौन से चैप्टर इजी डिफिकल्ट है वो बताने वाला हूँ, कौन से मार्क्स का कहाँ, कौन से चैप्टर से कितना एक्सपेक्टेड है वो बताने वाला हूँ, इजी चैप्टर की स्ट्रेटेजी, मीडियम लेवल के चैप्टर की स्ट्रेटेजी, डिफिकल्ट की क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, कैसे इसको हम लोग डील करें, ये सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं दोस्तों। तो इसको आप बहुत बहुत ज्यादा अच्छे से जरूर देखें, ठीक है। आइए सबसे पहले अगर मैं बात करूं, ठीक है, ये वीडियो हो सकता है हल्का फुल्का फुल्का मीडियम लेवल पे जाए, लेकिन मैं चाहूंगा कि आप पेन और पेपर लेकर बैठे, पेन और पेपर लेकर बैठे। आपके चैट, आपके मन में जो भी सवाल होंगे आप डाल दीजिए, अभी मैं नहीं रीड कर रहा हूं, बाद में ही मैं रीड कर पाऊंगा, ठीक है। थोड़ा सा लंबा जाएगा, लेकिन पेन पेपर लेकर बैठे, एक्टिव तरीके से सुनते जाइए। यहां पे दोस्तों आपको बताना चाहता हूं कि अभी भी आपकी प्रिपरेशन दो गुना तीन गुना हो सकती है। यस, बिल्कुल सही है। जो भी आपका लेवल है, जो भी आपका स्टेटस है अभी, ठीक है, ये दो तीन गुना बढ़ सकता है। It can be three times more. अगर आपको ऐसा लगता है कि यार बड़ी मुश्किल से अभी इस वक्त, ठीक है, तीस चालीस आ जाएंगे, दोस्तों अभी भी आप आपकी तैयारी को फिफ्टी सिक्सटी सेवेंटी तक लेकर जा सकते हैं।
ठीक है। और इसके पीछे रीजन है क्योंकि हम लोग अभी इस मोमेंट ऑफ टाइम पे एक हल्का सा प्रेशर होता है, प्रोडक्टिविटी अपने हाईएस्ट पे होती है। आखिरी एक महीने में जो ताकत आ जाती है ना, वैसी ताकत तो भाई साहब, ठीक है, पूरे साल भर नहीं आ सकती। पूरे साल भर आखिरी एक महीने की ताकत एक तरफ और पूरे ग्यारह महीने एक तरफ, प्रोडक्टिविटी हाईएस्ट होती है। आपके कोर्स अवेयरनेस होता है, आपको पता होता है क्या आपका कौन सी चीजें इंपॉर्टेंट है, कौन सी लेस इंपॉर्टेंट है, आपको पता होता है कौन सा आपका स्ट्रांग पोर्शन है, कौन सा आपका वीक पोर्शन है, और एक लर्निंग कब हो जाता है, बैठने की आदत हो जाती है, आपकी चीजें सेट हो जाती है। तो गाइस बिलीव मी, अभी भी आपके पास में बहुत अच्छा समय रहता है। आपकी तैयारी तीन गुना, आप तीन गुना बेहतर। मेरा रैंक आया था दोस्तों तो पंद्रह, पंद्रह दिन एक्स्ट्रा मिले थे, और पंद्रह दिन की एक्स्ट्रा मेहनत में मैं आपको बताता हूं, जस्ट पास से रैंक होल्डर की जर्नी वो सिर्फ पंद्रह दिन की थी। तो ये जो एक महीना है ये आपको सुपर से ऊपर लेकर जा सकता है अभी भी, ठीक है। आइए मैं बोलूंगा यहाँ पे माइंडसेट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट आपका माइंडसेट है। सुबह दोपहर शाम आपको बोलना yes I am the best, I am enjoying the process, ठीक है। जो भी दुख दर्द, नींद कम हो रही है, पीठ दुख रही है, आंखें जल रही है, I am enjoying the process, मैं अपना बेस्ट दे रहा हूं, यही तो मैं करना चाहता था, इसी के मदद से मैं अचीव करना चाहता था, जो भी हो रहा है मेरे साथ में आई एम एंजॉइंग इट, और मैं तो भाई क्लियर होने वाला हूं। दोस्तों अभी इस मोमेंट ऑफ टाइम पे अगर आप ओवर कॉन्फिडेंट हो, एब्सोल्युटली फाइन, मैं आपको बोल रहा हूं ओवर कॉन्फिडेंट रहना सब चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब तक आप टाइम वेस्ट नहीं करते हो ओवर कॉन्फिडेंस भी चलेगा, ओवर कॉन्फिडेंस भी चलेगा, नो प्रॉब्लम एट ऑल, ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो ये माइंडसेट आपको सही रखना है, आपको ये अफर्मेशंस कंटिन्यूअसली सुबह दोपहर शाम ये बोलते रहना है, you have to keep saying that, ठीक है। नाउ गाइस आपको ये तीन बातें कंटिन्यूअसली रिपीट करना है। अगर आपको एक्रोनिम बनाना है तो वो बना लीजिए, ठीक है, ठीक है, बी ई, बी ई सी बना लीजिए कि भाई बी ई सी, भाई मैं तो सबसे बेस्ट हूं। आप बी ई सी बना लीजिए दोस्तों, भाई मैं तो सबसे बेस्ट हूं, I am enjoying the process, I am going to clear, B E C, B E C, B E C, B E C. Now guys अब कुछ बहुत इंपॉर्टेंट बातें। सबसे पहले, सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज अगर मैं आपको बोलूं, ठीक है, स्ट्रीमलाइन योर डे। बहुत सारे बच्चों का रूटीन अजीबोगरीब होता है, बहुत सारे बच्चों का रूटीन बहुत ही अजीबोगरीब होता है, ठीक है। रात को जागते हैं, सुबह, रात को जागते हैं, सुबह सोते हैं। Guys two to five, two to five is the most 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 important timing. आपके एग्जाम्स इस मोमेंट, इस समय पे रहने वाले हैं। ये आपका सबसे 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 ज्यादा एक्टिव पीरियड रहना चाहिए।
अभी से देखो चार पांच दिन दस दिन लगते हैं रूटीन को सेट करने के लिए। Two to five should be the most most active time. यहाँ पे आपने, अ, यहाँ पे इसी, इसी टाइम के अंदर आपने पेपर राइटिंग की प्रैक्टिस करनी चाहिए, ठीक है, फास्ट सोचने की प्रैक्टिस करनी चाहिए, सब ठीक है। सबसे ज्यादा स्ट्रेसफुल चीज है यहाँ पे आप करिए। टू टू फाइव आपके बॉडी को आदत लग जानी चाहिए। This should be the best time. दोस्तों यहाँ बहुत सारे बच्चे इस मोमेंट, इस टाइम के ऊपर सोते हैं, नैप लेते हैं। It can become very very unproductive and very bad thing. तो यहाँ पे ध्यान रखिए, अपने पूरे रूटीन को स्ट्रीमलाइन करिए। टू टू फाइव की टाइमिंग सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उसके हिसाब से। फिर लास्ट फोर डेज, अब अगर आपकी प्लानिंग में बात करूं, जो आखिरी के चार दिन हैं वो आपके फर्स्ट पेपर को दे दीजिए। जो आखिरी के चार, जो आखिरी के चार दिन है दोस्तों, वो आपके फर्स्ट पेपर को, इससे ज्यादा टाइम मैं देने के लिए नहीं बोलूंगा। आई विल नॉट सजेस्ट कि प्लीज इससे ज्यादा टाइम आप लास्ट पेपर को मत दीजिए। क्या होगा, इससे ज्यादा टाइम अगर आप दोगे दोस्तों तो you will end up revising, you will end up revising the same thing again. चार दिन मोर देन सफिशिएंट है, मोर देन सफिशिएंट है, इससे ज्यादा टाइम देने की जरूरत नहीं है। मैं जो बोल रहा हूं उस पर आपको सवाल है तो आप उस पर कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। मैं आप लोगों से, मैं आप लोगों से, ठीक है, उसके भी, यानी आपके भी ओपिनियन लूंगा और आपके जो सवाल है उसको भी सॉल्व करूंगा। फिर यहां पे बहुत जरूरी है टू डेज फाइनल रिवीजन, ठीक है। मैं बोथ ग्रुप के बारे में बता रहा हूं, जिसका सिंगल ग्रुप है बहुत बढ़िया, उसके नंबर ऑफ डेज डबल हो जाएंगे। देखो आखिरी पेपर, जो पहला पेपर है उसके लिए तो आपने चार दिन दे दिए, अब आपके बचे पांच पेपर, पांच इंटू दो दस। आप लोगों को एग्जैक्टली आप कैसे पहले पेपर के पहले कैसे आप छुट्टी से आओगे, आप कैसे छुट्टी से आओगे, आप कैसे दो दिन के अंदर, दो दिन के अंदर आप रिवाइज करोगे, ठीक है, दो दिन के अंदर आप रिवाइज करोगे, बिल्कुल वैसी की वैसी रिवीजन आपको लगानी है। दो दिन के अंदर आप कैसे चीजों को रिवाइज करोगे वही आपको रिवीजन लगानी है। दस दिन और आपको पेपर लिखना है दोस्तों, अगर पेपर लिखना भी है, ठीक है, तो आपके दस दिन यहां पे चले गए, दो दिन बिल्कुल जैसे पांच बजे से आपके पास में टाइम शुरू होता है और अगले दिन बारह बजे तक आपके पास में टाइम होता है, बिल्कुल वैसे ही पढ़ना है और टू टू फाइव में आपको पेपर सॉल्व करना है। अगर आपको लगता है कि आप लिखकर नहीं देखना चाहते, मैं तो बोलूंगा लिखकर देखिए, तो आप माइंड सॉल्विंग करिए, लेकिन प्लीज पूरा पढ़ने के बाद ही माइंड सॉल्विंग करिए, रिवीजन के बाद ही माइंड सॉल्विंग के, बिना रिवीजन के पेपर देने में कोई मतलब नहीं है। कुछ बच्चे बिना रिवीजन के पेपर देने जाते हैं, तो आपके दस दिन दोस्तों वहां चले जाएंगे। एक दिन बफर का बोल दूं, आपके पंद्रह दिन अलोकेट हो गए, पंद्रह दिन आपके अलोकेट हो गए, एग्जाम के पहले के पंद्रह दिन आपके अलोकेट हो जाएंगे दोस्तों।
जहां पर भी 15 दिन है यही चीज आपको करनी है। 4 दिन आपके गए पहले पेपर के लिए, 10 दिन आपके गए दो दो दिन की रिवीजन और पेपर राइटिंग के लिए, एक दिन बफर आपने पकड़ लिया। आरटीपीज एमटीपीज पूरा कोर्स होने के बाद में आरटीपीज एमटीपीज कवर करे, पूरा कोर्स कर ले। क्या है कि आप चीजें कर लोगे उसके बाद आपको पता चलेगा 70-80% तो चीजें सही है, बहुत फास्ट हो जाएगी, बहुत फास्ट हो जाएगी दोस्तों। आरटीपी एमटीपी जो इस करंट अटेम्प्ट के बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप मानकर चलो यहां से पांच पांच से पांच से आ, चलो पांच से छह मार्क का, छह मार्क का पकड़ लो, छह मार्क का हर पेपर में आएगा। Six into six thirty six, boss around thirty five marks totality में ये कम आपको 35 मार्क्स देने वाला है। इसको छोड़ के जाना क्राइम है। बच्चे आखिरी दिन के लिए रखते हैं और इसको नहीं कर पाते हैं, आखिरी दिन के लिए करते इसको नहीं कर पाते, इसलिए इसको अभी जो आखिरी 2 दिन की रिवीजन रहेगी उसमें आप इसको कवर कर लीजिए। एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। देखो सारी इंपॉर्टेंट बातें लिख के रखिए दोस्तों, अगर आप लिख के नहीं रखोगे तो आप ये भूल जाओगे और ये पूरा सेशन आपका पानी में बह जाएगा, वेस्ट हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है, कोई फायदा नहीं होगा। अब यहां पर बच्चों के मन में आता है मैं कौन से चैप्टर छोड़ दूं, कौन से कौन से स्टैंडर्ड्स एंड ऑडिटिंग छोड़ दूं, कौन से चैप्टर छोड़ दूं, कौन से टॉपिक मैं छोड़ दूं, क्योंकि जब प्रेशर ज्यादा, टाइम कम है, फिट नहीं बैठ रही चीजें। दोस्तों मैं आपको बोलूंगा कभी भी किसी भी वक्त कोई चैप्टर आप मत छोड़िए, हर चैप्टर से क्वेश्चंस आते ही आते हैं। आप क्या करिए, एटलीस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स और क्वेश्चन कर लीजिए। चलो नहीं हो रहा पूरा चैप्टर, नहीं हो रहा पूरा चैप्टर, मत करो पूरा चैप्टर। अरे लेकिन इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट और क्वेश्चन तो कर लो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट तो मैंने audit में दी आप लोगों को, 250 प्लस दिए इंटर में, 350 प्लस दिए फाइनल में, वो तो कर लो। अच्छा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स भाई साहब जिसके ऊपर क्वेश्चंस पूछे वो इंपॉर्टेंट, जिस चीज के ऊपर क्वेश्चंस पूछे वो इंपॉर्टेंट, जिस पे क्वेश्चन लगता है वो भी इंपॉर्टेंट। मैं अलग से और लिस्ट भी दे दूंगा, हर चैप्टर में कौन से कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है उसके ऊपर बस लगा पड़ा हूं मैं, रोज आपके लिए क्या कर सकता हूं वही सोचता रहता हूं और वही एक एक चीज आपको देता रहता हूं मैं, ठीक है। audit के ऊपर आऊंगा दोस्तों, ये बिल्कुल भी समय नहीं है इन डेप्थ जाने का। नो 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 नो, कोई इन डेप्थ नहीं, कोई लाइन बाय लाइन क्रैमिंग नहीं, रटने का ये बिल्कुल भी समय नहीं है दोस्तों। This is not the time you you go in depth. क्यों आया है सब्जेक्ट, क्यों आया ये concept, why this concept is there, इसका उसके साथ में क्या क्रॉस लिंकिंग है। प्लीज खुद को रोको, stop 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 stop. ये बेवकूफी नहीं करनी है, ये मोटा मोटी कॉन्सेप्ट है, इतने पॉइंट रहते, ऐसे याद रखना है। नेक्स्ट, आपको यहां पे बह नहीं जाना है दोस्तों, ठीक है। बस क्या कॉन्सेप्ट है, दिस इज द कॉन्सेप्ट, ये पॉइंट रिटेन करने हैं, ऐसा क्वेश्चन आएगा। Next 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 next, ठीक है। आपको fast next fast next fast next fast next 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 पे जाना है दोस्तों। Please don't go in depth, line by line cramming के लिए मत जाइए, ठीक है। ये सारी इंपॉर्टेंट चीजें हैं।
आपकी जो स्ट्रॉन्ग टॉपिक्स है उसको बार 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 रिवाइज मत करिए, उसका ओवरव्यू लीजिए। हाँ ऐसा ऐसा था, ऐसा ऐसा था, आता है आता है आता है आता है आता है। जो वीक टॉपिक है उसमें थोड़ा ज्यादा समय डालिए। बच्चे क्या करते हैं, एक जैसा टाइम सबको दे डालते हैं। Please don't do that, please don't do that, ठीक है। फिर अगर मैं बोलूं प्लीज डोंट चेंज मटेरियल, भाई साहब ये आखिरी मोमेंट पे इतनी पीडीएफ्स घूमती रहती है और इतनी सारी चीजें होती है, जो मटेरियल जहां से तुमने अभी तक पढ़ा है उसी को बेस बनाइए, उसी से रिवाइज करिए। अच्छा, एक तो हद ही हो गई भाई, ठीक है, एक तो हद ही हो गई, ठीक है। बच्चे बोलते हैं सर पढ़ा मैंने एक बुक से, रिवाइज दूसरे से कर दिया। मैं बोला ऐसे कैसे होता है भाई, ऐसे कैसे होता है? जिससे तुमने पढ़ा है, जिस पे नजर बैठी हुई है, उसी से रिवाइज करोगे। हाँ वो अलग बात है, कोई बच्चा किसके दो तीन पेपर ही है, एक ग्रुप है, दो पेपर है, एक ही ग्रुप है, तीन पेपर है, किसी के दो पेपर है, किसी के तीन पेपर है, और वो बंदा अभी पढ़ रहा है, वो ठीक है, वो अपना मटेरियल थोड़ा डिसाइड कर सकता है। लेकिन बोथ ग्रुप वाले भाई अभी नहीं है टाइम मटेरियल चेंज करने। हाँ आपको कुछ अच्छा लगा ऐड करो, रेफर करो, भाई ये चैप्टर यहां से मैं पढ़ लेता हूँ, वेरी गुड डू इट, ये टॉपिक यहां से कर लेता हूँ, वेरी गुड डू इट, बिल्कुल कर सकते हो ये। लेकिन पूरे नोट्स बदलने के बारे में बिल्कुल भी मत सोचिए इस मोमेंट ऑफ टाइम पे। और मैंने पढ़ा एक जगह से और रिवाइज दूसरी जगह से किया, बिल्कुल मत करिए। अभी इस मोमेंट ऑफ टाइम पे अचानक बहुत बार एंग्जाइटी बहुत बढ़ जाती है, बेचैनी बहुत बढ़ जाती है, कैसे होगा पता नहीं, और प्लानिंग करने के बाद में भी दिन इतना प्रोडक्टिव नहीं गुजरता है। मैं आपको एक गुरु मंत्र दे रहा हूं, एक गुरु मंत्र दे रहा हूं मैं आपको, ठीक है, रामबाण उपाय दे रहा हूं, ये करिए, बात बन जाएगी। दस मिनट के लिए बैठिए, बहुत एंशियस हो गए, दस मिनट के लिए बैठिए, आंखें बंद करिए, टाइमर लगाइए फोन पे, नॉर्मल ब्रीदिंग करिए, खुद नॉर्मल ब्रीदिंग कुछ भी दस मिनट के लिए कोशिश करिए, थॉट्स को आप बाईपास करें, ठीक है। आप यहाँ पे जो भी थॉट्स आएंगे, आपके थॉट्स आएंगे, उसको आप डिलीट कर दीजिए, वापस ब्रीदिंग पे आइए। Of course it is like meditation, meditation ही है ये, ठीक है। उसके बाद में स्लो स्टार्ट करिए, धीरे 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 आपने बुक्स ओपन की, धीरे धीरे टॉपिक पढ़ना शुरू किया, थोड़ा स्लो स्पीड में जाइए, रिदम में आ जाइए। बहुत बार जब एंग्जाइटी बढ़ जाती है, पढ़ाई नहीं होती है, तो आपको रीसेट बटन दबाना पड़ता है। This is the best way to reset, ये बेस्ट तरीका है खुद को रीसेट करने का, ठीक है। यहाँ पे मैं आप लोगों को एक बताऊंगा दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। एवरी डे 15 मिनट्स, आप मुझे नहीं पता एक्सरसाइज ब्रीदिंग क्या कर रहे हैं, बट आपको 15 मिनट सनलाइट में रहना बहुत ज्यादा जरूरी है दोस्तों, बहुत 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 ज्यादा जरूरी। आप वहां पे पढ़ लो, सनलाइट में रहना बहुत ज्यादा जरूरी है। यहाँ पे पॉजिटिविटी के लिए, ब्रेन स्ट्रेंथ के लिए, स्पीड के लिए 15 minutes of sunlight is extremely important, ठीक है। अब यहाँ पे आपको यहाँ पे नए कॉन्सेप्ट से ज्यादा जो आपने पढ़ा था उसी को रिकॉल करना है, जो भी चार्ट वार्ट मार्किंग वार्किंग थी उसी से आपको रिकॉल करना है, ठीक है, विथ या विदाउट वीडियोस। अगर आपको खुद होके स्पीड नहीं बन रही है तो वीडियोस लीज कर यूज करिए, खुद होके स्पीड बढ़ रही है तो ऐसे ही पढ़ लीजिए। कहीं पे हो सकता है आप खुद होके पढ़ पा रहे हैं, कहीं पे आपको वीडियोस की मदद लेनी पड़ेगी, डू दैट, कोई प्रॉब्लम नहीं है, डू दैट, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन रिकॉल आप खुद रिकॉल करने की कोशिश करिए, मदद लेके रिकॉलिंग की कोशिश करिए। आप एक बार रोटेशन में आ जाएंगे तो रिकॉलिंग और बहुत फास्ट होगी, नथिंग न्यू, ठीक है। जितने भी चैलेंजिंग टॉपिक्स है दोस्तों, प्लीज मॉर्निंग, शाम को चार पांच बजे के बाद में बत्ती गुल होना शुरू हो जाती है, चार पांच बजे के बाद में चीजें गुल होना शुरू हो जाती है। जितनी भी चैलेंजिंग चीजें पहले जो आपको वीडियोस देखने हैं, जो आपको वीडियोस देखने हैं, जो आपको ऑडियो सुनने हैं, वो पूरा काम आप चार पांच बजे के बाद में डालिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, बच्चे इसमें गलती कर देते हैं। चार पांच बजे के बाद में डालिए, it is going to very good, ठीक है। मैं आप लोगों के जो चैट है बाद में देखूंगा दोस्तों, उसको रिप्लाई करूंगा फिर मैं। Now it's very important, eat, sleep, drink positivity and be confident. जो आपको पॉजिटिविटी दे उसके साथ में रहो, जो नहीं दे उसको गोली मारो, उसको भाई तू दूर रहे मेरे से। जो बंदा यहाँ पे पॉजिटिविटी आपको देगा बस उसके साथ में आपको रहना है। एक मंत्र अगर आप कर सको, मैंने आपको बोला कि ठीक है पहले ही भाई तुम बेस्ट हो, तुमको हम ये मान के चलना है, ये बोलना भी है तुमको that you are the best, तुम एंजॉय कर रहे हो प्रोसेस को, तुम तो क्लियर हो रहे हैं, ये मान के चलना है और आगे बढ़ते जाना है। यहाँ पे जो मस्त रहेगा एग्जाम जबरदस्त रहेगा दोस्तों, जो मस्त रहेगा एग्जाम जबरदस्त रहेगा, मस्त रहोगे तो एग्जाम जबरदस्त रहेगा विदाउट एनी डाउट। भाई साहब अगर कॉन्फिडेंट होना आप, दो साल पहले पढ़ा हुआ कुछ है वो भी याद आता है, आपकी एनर्जी इतनी जबरदस्त है, क्या लिखते हो आप, पूरा माइंड गेम है दोस्तों। यहाँ से, यहाँ से जो बंदा पॉजिटिव रहेगा, कॉन्फिडेंट रहेगा, सुपर ओवर कॉन्फिडेंट रहेगा, फोड़ने के मूड में रहेगा दोस्तों, वो बंदा जोरदार काम करने वाला है, वो बंदा जोरदार काम करने वाला है। So it is extremely important to be over confident right now. Guys, मैंने बातें आपको बताई, आखिरी महीने का पंद्रह दिन का क्या होना चाहिए वो मैंने आपको बताया। प्लीज इसको इस तरीके से लेकर चलिए, इसको इस तरीके से लेकर चलिए, एक एक जो बात है और आपकी कोई डाउट होंगे वो भी मैं आपको, ठीक है। नाउ मैंने आपको बताया भी। अब यहां पे अगर मैं बात करूंगा Audit Strategy, भाई साहब जो बुक्स में आपने चार्ट्स हाईलाइटिंग की है आप उससे पढ़े। Audit अगर आप डेली पढ़ोगे it will be very good. अगर आप डेली का एक से दो घंटा जितना भी आप दे सको आपके शेड्यूल में, एक से दो घंटा दो, वो बेस्ट आपकी स्ट्रेटजी रहेगी, बेस्ट स्ट्रेटजी।
ठीक है। क्यूमुलेटिव ओवरव्यू करिए। सर क्यूमुलेटिव ओवरव्यू क्या है? जब से आपने पढ़ना शुरू किया बस पेजेस पढ़ रहा, हाँ, ऐसा ऐसा था, नेक्स्ट, सिर्फ हेडिंग्स देखो, हेडिंग्स ऐसा ऐसा था, नेक्स्ट, हाँ ये पता, ये ओवरऑल मोटा मोटी क्या कॉन्सेप्ट था, मोटा मोटी क्या कॉन्सेप्ट था, मोटा मोटी। क्यूमुलेटिव ओवरव्यू, जब से आपने सब्जेक्ट को रिवाइज करना शुरू किया क्यूमुलेटिव ओवरव्यू होना चाहिए। और क्यूमुलेटिव रिवीजन है दो से तीन दिन का, जितना दर्द है उसके हिसाब से, ज्यादा दर्द है तीन दिन का क्यूमुलेटिव रिवीजन नहीं है तो दो दिन का क्यूमुलेटिव रिवीजन होना चाहिए दोस्तों। फिर हम लोगों ने आपको कॉन्सेप्ट रिवीजन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रोवाइड किए। कॉन्सेप्ट रिवीजन, फाइनल का कॉन्सेप्ट ये, अगर 1.5 की स्पीड में, ठीक है, अगर 1.5x की स्पीड में अगर आप देखोगे तो लगभग 15 घंटे में कॉन्सेप्ट कवर होते हैं, 18 घंटे में क्वेश्चंस कवर होते हैं, 33 घंटे में पूरा कवर हो जाएगा। इंटर में 18 घंटे में कॉन्सेप्ट कवर हो रहे हैं, 12 घंटे में क्वेश्चंस कवर, 30 घंटे। दोस्तों आप डेली आप दे सकते हो एक से दो घंटा वो दे दो, या फिर आप रोज तीन घंटा दोगे तो 10 दिन में आपका पूरा audit रिवाइज हो जाएगा। 10 दिन में, 10 दिन में आपका पूरा audit रिवाइज हो जाएगा। और अगर आप छह घंटे दोगे तो आपका पांच दिन में पूरा, और आप इसको रिपीट कर सकते हो, आप इसका और एक साइकिल चला सकते हो, और इसका एक साइकिल चला सकते हो कि फिर से अगर जिसके पास में ज्यादा टाइम है, कुछ लोगों के दो ही सब्जेक्ट है तो वो लोग ये कर सकते हैं, they can do this thing guys, ठीक है। प्लीज यहां पर सबसे बड़ा प्रॉब्लम है बच्चों का, सबसे सबसे ज्यादा बड़ा प्रॉब्लम लिखना नहीं आता। मैं आपको बता रहा हूं बच्चे लिख क्यों नहीं पाते। सबसे बड़ा प्रॉब्लम बच्चों का, मन में डर बैठ गया है एज इट इज लिखने का, मार्क्स नहीं मिलेंगे एज इट इज लिखने का। दोस्तों ये सबसे बड़ी बेवकूफी है, सबसे बड़ी गलती है एज इट इज लिखने को जाना। आज भी कॉन्सेप्ट का हेडिंग डाला, अपने मन से लिखना, यही सच सच है। एग्जाम में जाने के बाद में सब ब्लैंक हो जाता है भाई, एग्जाम में जाने के बाद में, क्वेश्चन देने के बाद में सब ब्लैंक हो जाता है। ओन लैंग्वेज ही काम आती है, कोई रट्टा काम नहीं आता। और रट्टे में तुम क्या लिख के आओगे किसी को भी नहीं मालूम, तुमको भी नहीं समझ आ रहा, सामने वाले को भी नहीं समझ रहा। मीनिंग सेम होना चाहिए। आप जो समझाना चाहते हो, जो लिखा है किताबों में, और आप जो बताना चाहते हो, दोनों का मीनिंग सेम होना चाहिए। मान लो मेरी बात, रट्टा मत मारो, ठीक है, रट्टा मत मारो। अगर आपने कॉन्सेप्चुअली पढ़ा है, अगर आपने अगर आपने कॉन्सेप्चुअली पढ़ा है, अगर आपने अच्छे से पढ़ा है, तो अपने आप वर्ड्स निकल कर आएंगे, अपने आप टेक्निकल वर्ड्स निकल के आएंगे दोस्तों, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। Please don't cram line by line, सबसे बड़ा सुसाइडल काम करोगे आप। इतना टाइम लग जाएगा पढ़ने को, इतना टाइम लग जाएगा, इतना सा कवर होगा, सब कुछ भूल जाओगे। It is a wastage of time. इतना बच्चे टाइम वेस्ट करते वो रटने के अंदर, और मैं बताता हूं सब सत्यानाश हो जाता, पूरा टाइम वेस्ट हो जाता। प्लीज मुद्दा क्या है, ये पॉइंट्स है, इतना डेफिनेटली याद रखना पड़ता है, डेफिनेटली याद रखना पड़ता है, लेकिन पॉइंट्स को याद रखो यार, लाइन बाय लाइन क्रैम मत करो, वर्ड्स को याद मत रखो। बहुत बड़ी बेवकूफी होगी, बहुत ज्यादा बड़ी बेवकूफी। जिन्होंने 80 स्कोर किया, 70 स्कोर किया, 75 स्कोर किया, उन सबसे, उन सबसे डिस्कशन होता है, समझ में आता है। अरे कितने कीवर्ड्स याद कर लोगे यार, नहीं है पॉसिबल।
अगर आपने अच्छे से पढ़ा है तो अपने आप आपकी लैंग्वेज इंप्रूव होती है। समझाने पे विश्वास रखो, सामने वाले को समझा रहे ऐसे लिखो आप। नाउ माइंड सॉल्विंग, देखो हमको एक सीक्वेंस में याद रहता है, एक सीक्वेंस में हमको पूरा सब्जेक्ट याद रहता है, लेकिन एग्जाम में रैंडम एक्सेस है, कहीं से भी कुछ भी पूछा जाता है। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, हमको पूरा क्वेश्चन पेपर पढ़ने की आदत होनी चाहिए, क्वेश्चन कौन से चैप्टर से है उसकी आदत होनी चाहिए, कौन सा कॉन्सेप्ट लिखना पड़ा आइडेंटिफाई करने की आदत होनी चाहिए, आंसर ड्राफ्ट करना मनी मन लिखना पड़ता है वहां पे, पहले ये रेफरेंस दूंगा, फिर ये डेफिनेशन समझाऊंगा, फिर एग्जाम्पल समझाऊंगा, कोरिलेशन बताऊंगा, उसकी आदत होनी चाहिए। इसीलिए पेपर सॉल्विंग बहुत इंपॉर्टेंट है। कम से कम दो पेपर माइंड सॉल्विंग करो। नहीं आपके पास में पूरा लिख के देखने को टाइम, कम से कम माइंड सॉल्विंग दो पेपर करने ही करने चाहिए। वो अगर आप करोगे you will be blessed during the papers. Guys अब सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, यहां पे मैंने वेटेज दिया है इंटर और फाइनल का। आपका पहला चैप्टर है नेचर स्कोप ऑब्जेक्टिव, मैं इंटर फिर फाइनल भी डिस्कस करूंगा दोस्तों यहीं पे क्विकली, ठीक है। पांच मार्क का है, पांच मार्क का वेटेज है। दूसरे चैप्टर का वेटेज दस मार्क का है, फिर दस, पंद्रह, ग्यारह, दस, दस, पंद्रह, नौ। देखो पहला चैप्टर और दूसरा चैप्टर इजी है पंद्रह मार्क का, ये आपके गोल्डन टिकट्स है भाई। पंद्रह मार्क आएंगे पहले दो चैप्टर से, बेवकूफी है अगर वो चैप्टर अच्छे से नहीं किया तो, बेवकूफी भाई। चैप्टर नंबर थ्री दस मार्क का है लेकिन डिफिकल्ट है, ये तो मानना पड़ेगा, वॉल्यूमनस भी है, वॉल्यूमनस भी है, ठीक है। फिर आपका चैप्टर नंबर, चैप्टर नंबर सेवन और एट में बोलूंगा वापस, ये गोल्डन टिकट है, बीस मार्क, बीस मार्क से ज्यादा बड़े नहीं है chapters, again these are not very big. ये भी आपका इजी कैटेगरी में जाता है, मतलब ये चैप्टर्स जो इजी है और जिसमें मार्क्स भी है उसमें आपकी पूरी कमांड होनी चाहिए दोस्तों। मैंने, ठीक है, इजी में आपने कोशिश करनी चाहिए सारे कॉन्सेप्ट सारे क्वेश्चंस करके आए, ठीक है। हाँ भाई चैप्टर टू तो इजी था, इजी लिखा है ना भाई, चैप्टर टू को तो इजी लिखा हुआ है, चैप्टर थ्री को डिफिकल्ट बोला हुआ है ना भाई। ये इंटर की बात कर रहा हूं मैं। All concepts all questions, all concepts all questions की मैं अगर बात करूंगा, ये करना चाहिए। मीडियम लेवल में all concept plus important questions, difficult में एटलीस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर लो, एटलीस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर लो दोस्तों। जहां पर भी आपको लगे कि चैप्टर में कमांड की कमी है, क्वेश्चंस पे फोकस करिए, और क्वेश्चंस होने के बाद में और क्वेश्चंस ऐड करते जाइए। अगर जितना समय बचे keep adding questions, keep adding question, जितने क्वेश्चंस आप ऐड करते जाएंगे उतना अच्छा, ठीक है।
नाउ गाइस फाइनल की बात करूं, इन्होंने ऐसे बेस्ड जो चैप्टर्स है, पहले 11 चैप्टर्स उसके 50 मार्क है, 50 मार्क है एंड, uh, लेकिन यहाँ पे की टू सक्सेस है फाइनल में बाकी 50 मार्क। भाई डिजिटल ऑडिटिंग के 5 मार्क, हर बार 5 मार्क का क्वेश्चन आना ही आना है, कोई ज्यादा घुमा फिरा केस नहीं रहेगा। जितने क्वेश्चंस क्वेश्चन बैंक में दिए हुए उतने करो, ठीक है, वो करो भाई। सबसे इजी चैप्टर है, उसका रिवीजन भी हमने हिंदी में डाला, इंग्लिश में आने का है अभी आपके। ये कंपैरेटिवली चैप्टर नंबर 12 आपका डिजिटल ऑडिटिंग, 13 आपका ग्रुप ऑडिट्स, बैंक audit थोड़ा डिफिकल्ट डाला, वॉल्यूमनेस है, बहुत सारा डेटा है, 15 ठीक है आपका इंटरनल audit, पीएसयू, ये बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। 20 मार्क, 5 मार्क का वो ईएसजी का चैप्टर, वो 5 मार्क का ईएसजी का चैप्टर यार, वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का चैप्टर, भाई साहब हाथ के मार्क्स है, हाथ के मार्क्स, ठीक है। और 20 mark professional ethics, 20 marks professional ethics. भाई इस चैप्टर को तो चार्ट लेना है, पूरे क्वेश्चंस कर डालना है, इसके पूरे क्वेश्चंस कर डालना है। भयंकर रिपीटेशन रहता है प्रोफेशनल एथिक्स में, भयंकर रिपीटेशन रहता है, ठीक है। गाइस मैंने आपको स्ट्रेटजी बताई, अगर आप ये लास्ट डे स्ट्रेटेजी और audit के लिए मैंने आपको बताया 5 दिन में कवर कर सकते हो, 10 दिन में कवर कर सकते हो। मैं ऐसा बोलूंगा audit के लिए जब भी आपको कॉन्सेप्ट में मन ना लगे, कॉन्सेप्ट तकलीफ दे, क्वेश्चंस बढ़ाते जाओ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से मैं ऐसा मानता हूं कि भाई कम से कम 30 मार्क का आना चाहिए, अच्छी रही किस्मत तो 50 मार्क तक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से आ सकता है। मैं सिर्फ डिस्क्रिप्टिव की बात कर रहा हूं, I am just talking about descriptive, लेकिन वो कॉन्सेप्चुअली अच्छे से होने चाहिए, ठीक है। लेकिन जब भी आपको टाइम मिले क्वेश्चंस को बढ़ाते जाओ। भाई एक क्वेश्चन पढ़ा आपने, एक चैप्टर पढ़ा, थोड़ा टाइम बचा है, 2 3 4 क्वेश्चन उसमें इंक्रीज कर दो, ठीक है। अब आप लोगों के मन में जो डाउट है वो मैं क्लियर कर देता हूं। सर अगर हमने 350 क्वेश्चंस कर लिए तो क्या 60 प्लस? मैंने आपको बोला 30 से 50 मार्क आएंगे, 30 मार्क का आ सकता है, 50 मार्क तक जा सकता है। आपका ओवरऑल नॉलेज एमसीक्यू कैसा है उस पर डिपेंड करता है, but good probability, good probability कि आप 50-60 के अगर आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करके जाते हो तो 50-60 के रेंज में तुम बिल्कुल बिल्कुल पहुंच सकते हो। You can definitely reach there. सारे सेशंस देखे परम क्वेश्चन बैंक के मल्टीपल टाइम्स देखो दोस्तों, स्पीड बढ़ा बढ़ा कर देखो multiple times, concept revision question revision, concept revision question revision, concept revision question revision, बार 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 उसको देखिए दोस्तों। You will become comfortable and comfortable, more comfortable.
ठीक है, मैंने बताया भाई अवर जर्नी, दो concept revision, important question revision आप करते जाइए। Audit of item of financial statement, ठीक है दोस्तों, I am coming to Kolkata and Aurangabad. Kolkata और औरंगाबाद में इंटर के लिए आ रहा हूं। एक दिन में मैं डेढ़ सौ क्वेश्चंस करवाने वाला हूं। राइटिंग क्वेश्चन इंटरप्रिटेशन, राइटिंग पे द मोस्ट इंपॉर्टेंट जो डेढ़ सौ क्वेश्चन है वो एक दिन के अंदर मैं audit के पूरे करवाने वाला हूं। कमिंग टू कोलकाता, कोलकाता के सेशन की फीस अराउंड वन नाइनटी नाइन है, नवीन क्लासेस में हो रहा है दोस्तों। ठीक है, आप वहां पे सेंटर पे जाके फीस पे कर सकते हो। परम क्वेश्चन बैंक उसके साथ आपको मिलने वाली है। चार्ट बुक चाहिए तो और हंड्रेड रुपीज देके आप चार्ट बुक भी ले सकते हो। हम लोग कुछ चार्ट बुक रखेंगे हमारे पास में जितना रहेगा अवेलेबल। औरंगाबाद में जो है उसमें वन फोर्टी नाइन है, इंस्टीट्यूट का है, खाना वाना बढ़िया खिलाते हैं, सब बढ़िया है। वहां पर भी आपको चाहिए आपकी क्वेश्चन बैंक तो वन नाइनटी नाइन में आप ले सकते हो दोस्तों, वो आपके पास ऑप्शन रहेगा। वन फिफ्टी क्वेश्चंस में करवाने वाला हूँ। सर मुझे audit टेस्ट में आंसर लिखने में, वही तो मैं समझा रहा हूँ, लिखना बिंदास अपने मन से लिखना भाई, समझाना अपने मन से भाई, समझाना। अरे लिखो ना, इंग्लिश लैंग्वेज में लिखो, एक्सप्रेस करो। ठीक है सर, वी हैव कमांड, बिल्कुल नई बैच नवंबर 25 के लिए साई आ, अपनी नई बैच, अभी जो बैच है वो लेटेस्ट रिकॉर्डिंग है। अभी अगर बैच आएगी तो वो सेकंड हाफ में ही आएगी, इफ इट विल कम, अभी नहीं आने वाली। We are in the month of March, April में नहीं आएगी, मई में नहीं आएगी। इफ इट्स गोइंग टू, ठीक है, इसके लिए अगर आपका जो शेड्यूल है उस पर डिपेंड करता है कि आपका शेड्यूल कैसे चल रहा है, आपका शेड्यूल कैसे चल रहा है उस पर डिपेंड करता है। जो ये अभी की बैच है वो भी ले सकते हो, you can take that also, it will पूरा अभी audit के कोर्स में ज्यादा अमेंडमेंट बिल्कुल एक्सपेक्टेड नहीं है अभी के लिए। ठीक है, हम पूरी कोशिश करेंगे उसको रिकॉर्ड करें, अच्छे रिकॉर्ड करेंगे तो यूट्यूब पे आएगा सेशन। ठीक है, फिर चैप्टर फाइव कैसे करें, मैं आपको बता दूं, चैप्टर इंटर का, इंटर का चैप्टर नंबर थ्री, फाइव और नाइन, थ्री, फाइव और नाइन, ठीक है, chapter number three, chapter number five और नाइन, इसका डिटेल्ड रिवीजन मैंने डाला है। ठीक है, इसका डिटेल्ड रिवीजन, इसका डिटेल्ड रिवीजन मैंने डाला है दोस्तों। आई हैव डिटेल्ड रिवीजन, आप लोग डिटेल्ड रिवीजन मैंने आप लोगों को डाला हुआ है, उसको आप देखिए। ठीक है, और चैप्टर नंबर फाइव का दो घंटे का रिवीजन भी है। बा, जितने बार वीडियो देखते जाएंगे स्पीड बढ़ा के कंफर्टेबल होते जाएंगे। थ्री फाइव नाइन स्पीड बढ़ा के वीडियो देखते जाओ, comfortable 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 होंगे। ठीक है, पुराने कोर्स में चैप्टर नंबर फाइव चैप्टर नंबर नाइन के नाम से था, इंटर की बात करो, चैप्टर नंबर नाइन के नाम से था, उसका दो घंटे का वीडियो है मेरा फाड़ू चार्ट रिवीजन का, कॉपी पेस्ट सेम है, वो देख लो। डाउट्स के लिए, डाउट्स के लिए हम लोग एक सेशन रखते हैं।
Audit नहीं हो रहा है, मैंने आपको बता दिया Neha, I have given the solution, please video आप देख लीजिए अच्छे से, कोई स्पेसिफिक डाउट होगा तो मुझे बताइए। ईएसजी डिजिटल audit में, बैंक audit में, बैंक audit में क्वेश्चन बैंक करना चाहते हो कर डालो, लेकिन मैं अगर बात करूंगा ईएसडी और डिजिटल audit की तो इसमें इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स भी आपने करने चाहिए, क्वेश्चन बैंक के अलावा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट भी करने चाहिए। नेहा मैंने बता दी स्ट्रेटेजी, आप वीडियो पीछे करके देखो, मल्टीपल टाइम्स, 30 घंटे के वीडियो है, मल्टीपल टाइम्स करो उसको, मल्टीपल टाइम्स, मल्टीपल टाइम्स। भाई लिसन, क्वेश्चन बैंक जब सॉल्व, क्वेश्चन बैंक और एमसीक्यू जब सॉल्व करो तो टेस्ट ऑफ नॉलेज मत करो, टेस्ट ऑफ नॉलेज मत करो, वो भी लर्निंग एक्टिविटी है। क्वेश्चन बैंक और एमसीक्यू भी लर्निंग एक्टिविटी है, प्लीज डोंट उसको टेस्ट ऑफ नॉलेज मत करो। जब पेपर लिखते हो उसको टेस्ट ऑफ नॉलेज करो, ठीक है, वहां से भी आप सीखते हो। आ, मैं प्रेस्टीज आऊंगा तो मैं Telegram ग्रुप पे डाल दूंगा, ऐसे ही बोल सकता हूं मैं that I will be at Prestige point, ठीक है। अभी तो आ, क्योंकि बहुत बिजी हो रिवीजन, अभी तो मैं नहीं आने वाला। दोस्तों आई होप आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए। मैं रेगुलर बेसिस में एवरी सेकंड डे कोई ना कोई टॉपिक लेकर आता रहूंगा, आपको मदद करता रहूंगा, आपके डाउट्स भी मैं पूरे क्लियर करूंगा। I will be clearing all your doubts friends, okay. Doubt clearing के लिए भी मैं एक सेशन रखूंगा, जूम का सेशन, ठीक है। मोर टेस्ट और मोर रिवीजन, मुझे लगता है कि 2 टेस्ट विल बी सफिशिएंट, बाकी टाइम रिवीजन को दो, 2 टेस्ट सफिशिएंट रहेंगे, बाकी नहीं। यूट्यूब पे लाइव नहीं है, 9th को यूट्यूब पे लाइव नहीं है। अगर रिकॉर्डिंग अच्छी हुई तो हम देखेंगे उसको अपलोड करने के बारे में, but it is not live stream. Live stream के बारे में अभी दोस्तों नहीं हमने सोचा हुआ है, उसकी रिकॉर्डिंग के बारे में सोचा है, देखते हैं रिकॉर्डिंग कैसे होती है। चलो बाय बाय एवरीवन, आता रहूंगा मैं, और हमारे जो रिसोर्सेज है उसको अच्छे से यूज करिए। ये जो फाइल है मैं शेयर कर रहा, ये जो फाइल है मैं ये शेयर, आप ऐसे भी उसको देख सकते हो, ये मैं शेयर करता हूँ अभी Telegram के ऊपर लिंक डाल दूंगा।